Hello friends, myself Dr. Sushila Saini, gynecologist and obstetrician, director JaipurDoorbeenHospital, practicing since last 15 years. आज हम बात करने जा रहे हैं फ्रेंड्स, MTP kit को लेने के बाद अगर ये फेल हो जाए तो क्या करें। Unmarried Pregnancy या Married Pregnancy या Unwanted Pregnancy के बाद कई बार जब MTP kit आप लोग लेते हैं तो MTP kit के MTP kit लेने के बाद कई बार ब्लीडिंग नहीं हो पाती, बहुत थोड़ी ब्लीडिंग होती है या प्रेगनेंसी का अबॉर्शन नहीं हो पाता। तो ऐसी स्थिति में बहुत ज़्यादा टेंशन ना लें। उसके कुछ और उपाय हैं जो इस आगे की वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि MTP kit लेने के बाद अगर ये फेल हो जाती है, यानी कि आपको ब्लीडिंग नहीं होती है या प्रेगनेंसी का अबॉर्शन नहीं होता है, तो फिर क्या करें। सबसे इम्पॉर्टेंट बात है कि आपने MTP kit लिया तो ये प्रॉपर तरीके से लिया या नहीं लिया, तो उसके लिए हमने एक अलग वीडियो बनाया हुआ है, तो आप हमारे, अ, यूट्यूब चैनल पे देख सकते हैं कि MTP kit लेने का सबसे सही तरीका क्या है। शॉर्ट में ये है कि उसमें 5 गोलियां होती है, एक गोली एक साथ लेनी होती है, बाकी दो-दो गोलियां करके आप 2 दिन में ले सकते हैं या चारों गोलियां एक साथ ले सकते हैं। किट लेने के 24 से 48 घंटे के बाद जनरली ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती है। यदि 48 घंटे के बाद या 72 घंटे के बाद भी ब्लीडिंग नहीं होती है तो आप 4-5 दिन तक वेट कर सकते हैं। हो सकता है कि आपको एक गोली लेने के बाद ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाए या फिर हो सकता है पांचों गोलियां लेने के बाद ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाए। ब्लीडिंग जो जनरली होती है वो एक नॉर्मल जो मेंस्ट्रुअल पीरियड आता है उससे डबल या ट्रिपल तक हो सकती है, लेकिन अगर इससे कम ब्लीडिंग हो रही है, यानी कि केवल धब्बे धब्बे ही जा रहे हैं या एटॉल आपको कोई ब्लीडिंग नहीं हो रही है, तो इसका मतलब ये है कि किट ने अपना काम नहीं किया है, यानी कि प्रेगनेंसी के अबॉर्शन का प्रोसीजर शुरू नहीं हुआ है। ऐसी स्थिति में आपको अवेयर रहना चाहिए कि प्रेगनेंसी अबॉर्ट नहीं हुई है, और अगर प्रेगनेंसी अबॉर्ट नहीं हुई है तो वो आगे बढ़ सकती है, तो बाद में डीएनसी या सफाई कराना भी मुश्किल हो सकता है। तो ब्लीडिंग नहीं होने की स्थिति में आप 10 दिन तक वेट कर सकते हैं। 10 दिन के बाद भी अगर ब्लीडिंग नहीं होती है तो आप अपने डॉक्टर से संपर्क ज़रूर करिए। दूसरा, अगर ब्लीडिंग होती है लेकिन बहुत कम ब्लीडिंग हुई है, यानी केवल धब्बे आके रह गए हैं, तो that is also, वो भी आपको ये बताती है कि किट ने अपना काम पूरी तरीके से नहीं किया है और अबॉर्शन प्रोसीजर पूरी तरीके से स्टार्ट नहीं हुआ है। ये थोड़ा सा स्टार्ट हुआ बट नहीं हुआ, फिर रुक गया, तो इसलिए इसके बाद में भी आपको 5-7 दिन वेट करने के बाद में डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। अब अगर आपको ये कंफर्म हो गया कि आपको 7 से 10 दिन के बाद भी कोई ब्लीडिंग नहीं हुई है या केवल धब्बे आए हैं या प्रॉपर अबॉर्शन की तरह ब्लीडिंग नहीं हुई है, तो फिर आप डॉक्टर से मिलें, क्योंकि इसमें या तो आप किट दोबारा ले सकते हैं या फिर आपको सर्जिकल अबॉर्शन की सलाह दी जाती है।
यदि किट एक बार फेल हुई है तो एक बार किट और ट्राई किया जा सकता है, बट जनरली सक्सेस के चांसेस काफ़ी कम होते हैं, इसलिए फिर सर्जिकल अबॉर्शन यानी डीएनसी या ऑपरेशन सलाह दी जाती है। ऑपरेशन की सलाह का मीनिंग यही है कि डीएनसी की जाती है। डीएनसी एक तरीके का ऐसा प्रोसीजर है कि बेहोशी देकर जो भी अंदर बच्चा है या उसके जो भी टुकड़े रह गए हैं उसको सफाई करके सक्शन इवैक्यूएशन के द्वारा निकाला जाता है। तो इसको सक्शन इवैक्यूएशन के नाम से जानते हैं। जनरल भाषा में लोग इसे डीएनसी बोलते हैं। तो MTP kit के फेल होने के बाद अगर अबॉर्शन नहीं हुआ है तो जनरली हमें डीएनसी ही करानी पड़ती है या सक्शन इवैक्यूएशन कराना पड़ता है ताकि अंदर की पूरी क्लीनिंग हो जाए। अब ये आपको कैसे पता चलेगा कि अबॉर्शन हुआ या नहीं हुआ? सात से दस दिन तक आपने वेट किया गोली लेने के बाद, उसके बाद भी अगर आपको थोड़ी ब्लीडिंग या बिल्कुल ब्लीडिंग नहीं हुई है तो फिर आप सोनोग्राफी करवा सकती हैं। सोनोग्राफी से आपको ये कंफर्म हो जाएगा कि बच्चा सही है, नहीं है, ख़राब है, या अबॉर्शन की प्रोसीजर शुरू हुई है या नहीं हुई है, या कुछ कचरा रह गया या टुकड़े ही रह गए हैं। तो इस तरीके की जो भी कोई प्रॉब्लम होगी वो अपने सामने आ जाएगी। यदि अबॉर्शन का प्रोसीजर शुरू हुआ और बच्चे के कुछ पीसेस बाकी रह गए हैं तो उनको दूरबीन डाल के भी निकाला जाता है, जिसे कि हिस्ट्रोस्कोपिक आरपीओसी रिमूवल कहा जाता है। तो ये दूरबीन के द्वारा पूरे जितने भी टुकड़े अंदर हैं उन्हें देख के फिर निकाला जा सकता है, जिससे कि कुछ अंदर छूटता नहीं है और ये कंफर्म हो जाता है कि बच्चेदानी अंदर से बिल्कुल सही तरीके से नॉर्मल है और अब उसमें कोई परेशानी नहीं है। दूसरा, अगर जैसे अबॉर्शन प्रोसीजर अगर शुरू ही नहीं हुआ है और बच्चा भी अंदर है तो सक्शन इवैक्यूएशन किया जाता है या डीएनसी की जाती है, जो कि एक सक्शन के द्वारा, जैसे कि एक मशीन होती है जिसमें सक्शन बोलते हैं, जो कि सक कर लेते हैं बच्चे के जितने भी अंदर प्रोडक्ट है, जितने भी पीओसीज हैं उनको सक करके आउट कर लिया जाता है, बाहर निकाल लिया जाता है और बच्चे कैविटी को यानी कि बच्चेदानी को क्लीन कर दिया जाता है ताकि अंदर किसी प्रकार का कोई टुकड़ा या और कोई कचरा या और किसी तरीके का कोई रेमिनेंट अंदर ना छूटे। जब आपकी सोनोग्राफी में आपको ये पता चलता है कि इसमें बच्चे का भी पीसेस बाकी है और आपने सफाई करा ली है, तो सफाई कराने के दो पाँच दिन के बाद में आप दोबारा सोनोग्राफी करा के ज़रूर कंफर्म कर लें कि अंदर अब सब कुछ क्लीन है, क्योंकि अगर दूरबीन के बिना अगर कोई प्रोसीजर किया गया है तो वो ब्लाइंड प्रोसीजर होता है, जिसमें अंदर हमें नहीं दिखता कि अंदर क्या है, वो हमारे एक्सपीरियंस से हम लोग उसको क्लीन करते हैं। सोनोग्राफी से हम लोग कंफर्म कर सकते हैं कि अंदर कुछ रहा या नहीं रहा। लेकिन अगर हिस्ट्रोस्कोपिक प्रोसीजर हुआ है तो वो 99 टू 100 परसेंट सही होता है, उसमें हमें ये पता रहता है कि अंदर कैविटी बिल्कुल क्लीन हो गई है, ये एक तरह से अंदर जाके देखने जैसा होता है। और एंडोस्कोपिक प्रोसीजर्स यानी दूरबीन के द्वारा जो प्रोसीजर किए जाते हैं वो सबसे अच्छे होते हैं, अंडर विज़न होता है तो हमें सब दिखता है, तो साफ़ सुथरा सही काम होता है, इन्फेक्शन का खतरा भी कम होता है और कुछ टुकड़ा या कोई कचरा अंदर नहीं रहता है। और अगर डीएनसी कराई है तो सोनोग्राफी ज़रूर करवा लें और ये कंफर्म ज़रूर कर लें कि अंदर किसी प्रकार के कोई पीसेस नहीं बचे हैं।
क्योंकि कई बार ऐसे केसेस भी देखने को मिलते हैं कि आपने MTP kit खाई और थोड़ी बहुत ब्लीडिंग हुई और आपने ये मान लिया कि आपका अबॉर्शन हो गया है, बट वो अबॉर्शन हुआ नहीं होता है और बच्चा तीन महीने या चार महीने का हो चुका होता है, तब आप डॉक्टर के पास पहुंचते हैं, तब अबॉर्शन के प्रोसीजर भी मुश्किल हो जाती है, टिपिकल हो जाती है और आपको बड़ी परेशानी का सामना करना पड़ता है। क्योंकि अबॉर्शन करने का भी एक लीग, लीगल लिमिट होता है कि बारह हफ्ते तक या बीस हफ्ते तक प्रेगनेंसी को अबॉर्ट किया जाता है। बारह हफ्ते तक फिर भी आ, कपल की मर्ज़ी या लेडी की मर्ज़ी से किया जा सकता है, लेकिन बारह से बीस हफ्ते के बाद का बीस हफ्ते तक का जो अबॉर्शन प्रोसीजर है वो एक लीगल एक्टिविटी है, उसमें दो गायनिकोलॉजिस्ट के साइन होते हैं और बच्चे में कोई जन्मजात खराबी हो या प्रेगनेंसी की वजह से मम्मी माँ को अगर कोई जान का खतरा हो तो ही वो अबॉर्शन किया जाता है। इसलिए फिर ये लीगल फॉर्मेट में आ जाता है तो बड़ा मुश्किल होता है कि वो नहीं कर सकते। इसलिए आप अपने लिए अवेयर रहिए और अगर फेल हो जाते हो तो अपने डॉक्टर से संपर्क करिए, तुरंत सोनोग्राफी करवाइए और अगर प्रेगनेंसी कंटिन्यू है तो आप उसका डीएनसी या सक्शन इवैक्यूएशन करवाइए और अगर उसके बाद में भी कुछ कचरा या टुकड़े या कोई पीसेस रह जाते हैं तो आप हिस्ट्रोस्कोपिक आरपीओ से रिमूवल ज़रूर करवाइए। और दूरबीन से जब बच्चेदानी की जांच कर लेते हैं तो ये कंफर्म हो जाता है कि अंदर से बच्चेदानी बिल्कुल हेल्दी है और अंदर किसी प्रकार के कोई पीसेस नहीं बचे हैं। तो मैं समझती हूँ कि अब आपको इस वीडियो के द्वारा ये समझ में आ गया कि MTP kit लेने के बाद अगर फेल हो जाती है तो आगे के दो प्रोसीजर आप डीएनसी करवा सकती हैं, सक्शन इवैक्यूएशन करवा सकते हैं और हिस्ट्रोस्कोपिक पीओसी रिमूवल करवा सकती हैं। और फिर भी अगर आपके कोई क्वेश्चन या कोई सवाल हैं जिनके जवाब इस वीडियो में आपको नहीं मिले हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के हमसे पूछ सकती हैं, हम जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। और अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि आगे की वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। आपसे फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक नमस्कार।